इसी टाइम पर गुलाबी सुंडी का अटैक होता है, इनके बोल के अंदर वो घुस जाती है। तो भी मैं बताऊंगा भैया एक स्प्रे में उसको आप जड़ से ख़त्म कर सकते हो। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक ब्रांच में दस टिंडे आ चुके हैं। इससे आगे भी फिर अभी इसकी बढ़वार चालू है और आएंगे। इससे लगभग पंद्रह दिन पीछे हमने बुआई की थी, इसको देख लीजिए, इसकी हाइट उससे भी ज़्यादा है, इसके अंदर ब्रांचेज की जो संख्या है और ज़्यादा है। इसके अंदर अभी टिंडे है वो आने स्टार्ट हुए हैं। वैसे अगर अपन इनको गिने अभी तो देखिए भाई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ टिंडे आ चुके हैं। और ब्रांचों की अगर बात करें तो उससे कहीं ज़्यादा ब्रांच है, मतलब इसमें 300 से ज़्यादा टिंडे निकलने वाले हैं। अब की बार ऑल टाइम हाई प्रोडक्शन निकलने वाला है नरमा कपास का भाई सन 2023 में। पिछले दो सालों के अंदर जो गलतियां हमने की या फिर जिन बीमारियों का अंदेशा नहीं था उनकी वजह से नरमा कपास का जो प्रोडक्शन था वो कम हुआ था। लेकिन अब की बार शुरुआत से ये कमर कस ली गई थी कि भाई अब की बार चाहे वो गुलाबी सुंडी हो, सफ़ेद मच्छर हो या फिर किसी भी पोषक तत्व की जो फसलों के अंदर कमी होती है, विशेषकर नरमा कपास में, उनकी कमी अपन को नहीं छोड़नी, बिल्कुल भी ढिलाई नहीं बरतनी है। और अब की बार पंद्रह क्विंटल पर एकड़ से ऊपर का उत्पादन लेकर रहना है। अभी तक ओवरऑल अगर अपन कपास फसल को देखें, हमारा जो ये खेत है एकदम शानदार चल रहा है। अभी तक ना कोई गुलाबी सुंडी इसके अंदर आ पाई है, ना ही व्हाइट फ्लाई ने इसके अंदर अटैक किया है। जितनी भी स्ट्रेटजी थी हमारी कंप्लीट कामयाब हुई है। अब इससे आगे जो आने वाले लगभग पंद्रह दिन है वो सबसे ज़्यादा क्रूशियल है, सबसे ज़्यादा क्रिटिकल है, सबसे ज़्यादा संवेदनशील है। अगर इन पंद्रह दिनों के अंदर हम इस कपास को बचा के ले जाते हैं, अच्छे से इसके अंदर और थोड़ा सा क्योर कर लेते हैं, इसके अंदर जो एक दो स्प्रे करनी हमने वो कर लेते हैं, तो कोई नहीं रोक सकता अब की बार हमारी नरमा कपास का ऑल टाइम हाई प्रोडक्शन लेने से। अब आगे आने वाले जो पंद्रह दिन हैं जो सबसे ज़्यादा क्रिटिकल हैं, सबसे ज़्यादा संवेदनशील है, उसके अंदर हमें क्या कुछ करना चाहिए। तो नमस्कार, मैं इंद्रपाल यादव स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Desh Ki Jaan Hamare kisan चैनल पर। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे किसान भाइयों तक ज़रूर इसको शेयर कीजिए ताकि उन किसान भाइयों का भी भला हो सके। तो भैया सबसे पहले अपन बात करते हैं, किसी भी तरह की किसी भी पोषक तत्व की कमी आपको दिखाई दे रही है, पौधे के अंदर जो इनकी पत्तियों का जो कलर है वो पीला लग रहा है आप लोगों को, बिल्कुल एकदम वो हरा भरा नहीं है, तो अपनी फसल के अंदर इन पोषक तत्वों की पूर्ति एक ही स्प्रे में हम किस तरह से पूरी करें। इसके अलावा फिर बात करेंगे भैया, अगर आपकी फसल के अंदर इस टाइम पर गुलाबी सुंडी का अटैक दिखाई दे रहा है या फिर आपको अंदेशा लग रहा है कि हो सकता है गुलाबी सुंडी का अटैक हमारी फसल के अंदर हो जाए, क्योंकि इस टाइम पर जो ये फ्लावरिंग स्टेज है ना, इसी टाइम पर गुलाबी सुंडी का अटैक होता है, इनके बोल के अंदर वो घुस जाती है। तो भी मैं बताऊंगा भैया एक स्प्रे में उसको आप जड़ से ख़त्म कर सकते हो। अगर आपको ये लग रहा है कि भैया मौसम के अंदर लगातार ह्यूमिडिटी लेवल है वो बढ़ रहा है और इस ह्यूमिडिटी की वजह से कहीं वाइट फ्लाई का अटैक ना हो जाए, क्योंकि इस टाइम पर वाइट फ्लाई भी बहुत ज़्यादा परेशान करेगी नरमा कपास किसानों को। सबसे पहले बात करेंगे उन पोषक तत्वों के बारे में जिनकी आवश्यकता इस टाइम पर नरमा कपास की फसल को बहुत ज़्यादा है। अभी तक चाहे आपने कुछ भी डाले हो, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो पोषक तत्व की आवश्यकता इस टाइम पर पड़ेगी जब आपकी फसल के अंदर टिंडे बन रहे हो, टिंडे बन चुके हो या फिर वो फ्लावरिंग स्टेज के अंदर हो, तो पहले नंबर पर वो पोषक तत्व आता भैया पोटास। इस टाइम पर पोटास अपनी अहमियत को दिखाएगा कि मेरे अंदर कितनी ताकत है और मेरी अगर कमी इस पौधे के अंदर हो जाती है तो मैं कितना उत्पादन आपका कम कर सकता हूँ या फिर कितनी ज़्यादा बीमारियां आपकी फसल के अंदर लगा सकता हूं। तो सबसे पहले इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि पोटास की इस टाइम पर इतनी ज़्यादा अहमियत क्यों बढ़ने वाली है। ये हमारे देश में बहुत कम किसानों को पता है भैया, और पोटास बहुत कम किसान यूज भी करते हैं। एक तो बहुत ज़्यादा रेट हो चुके हैं इसके, इसकी वजह से फिर बाकी किसानों को अवेयरनेस भी नहीं, इसके बारे में पता नहीं। तो भाई देखो पोटास है ना, वो इस टाइम पर अगर इसके ऊपर हम फोलियर स्प्रे करते हैं, वैसे नीचे से अगर अपन डालेंगे तो पोटास डालने के लगभग पंद्रह दिन बाद तो वो रिलीज होना स्टार्ट होता है, बिल्कुल धीरे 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 काम करता है। इसीलिए बोला जाता है कि पोटास को आप बेसल डोज में दे दो, या फिर जब आप पहली सिंचाई कर रहे हो या दूसरी सिंचाई कर रहे हो, मतलब आपकी फसल के अंदर फ्लावरिंग और टिंडे बनने से पहले आप दे दो, ताकि समय रहते पौधा है वो उसको अच्छे से ग्रहण कर पाए। तो भाई इसके ऊपर अपन को पोटास की स्प्रे करनी है, वो किस तरह से करनी है, लेकिन उससे पहले अपन बात करते हैं पोटास की अहमियत। तो भाई पोटास की अहमियत इसके अंदर इसलिए बढ़ने वाली है कि पौधा जितना भी अपनी जड़ों के माध्यम से जो भी माइक्रो न्यूट्रिएंट या फिर नीचे से जो वाटर ले रहा है और ऊपर से इनकी जो पत्तियां फोटोसिंथेसिस की क्रिया कर रही है, मतलब एक तरह से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करके और जो भोजन बना रही है सूर्य के प्रकाश की मदद से, वो जितना भी ये भोजन बना के तैयार कर रही है उस भोजन को इन टिंडों तक, इन फूलों तक और इस पूरे पौधे के स्ट्रक्चर तक पहुंचाने का जो काम करता है वो पोटास करता है। मतलब ये एक तरह से मालवाहक जहाज का काम करता है, ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है। सबसे बड़ा काम पोटास का ये है। इसके अलावा दूसरा पोटास का काम, इस टाइम पर अगर आपकी फसल स्ट्रेस में आ जाती है, जैसे कि भैया बरसात बहुत जगह पर नहीं हो रही है, पानी की कमी है किसानों के पास, अगर दो चार दिन पानी लेट भी लग रहा है तो पौधा इस टाइम पर आप लोगों को पता है भैया स्ट्रेस में चला जाता, वो कुलमुला जाता, बिल्कुल इनकी पत्तियां नीचे की तरफ हो जाएगी। और इस टाइम पर क्या होगा, अगर पौधा स्ट्रेस में चला जाएगा तो वो अपने इन फूलों को झाड़ देगा, इनके अंदर जो बढ़ने वाले जो टिंड हैं उनको झाड़ देगा, और साथ ही साथ इसके अंदर जो वाइट फ्लाई है ना वो भी बहुत ज़्यादा इसके ऊपर अटैक करेगी। ये आप देख लेना, जिस भी खेत के अंदर स्ट्रेस आ जाता है, ह्यूमिडिटी लेवल बढ़ जाता है, पौधे में अपन नीचे ज़मीन में पानी नहीं देते, उसके अंदर पर्याप्त नमी नहीं होती है, वाइट फ्लाई है ना, उन खेतों के अंदर सबसे ज़्यादा आतंक मचाती है। तो भाई पोटास का क्या काम होगा? अगर आपकी दो चार दिन लेट भी सिंचाई होती है तो पौधे को स्ट्रेस झेलने की क्षमता प्रदान करता है। अगर आपके खेत के अंदर, आपके पौधे के अंदर पोटास की पर्याप्त मात्रा है, उसके अंदर पूर्ति है। इसके अलावा पोटास है ना, वो इसकी जो फ्रूट होगा या फिर इसके अंदर जो टिंडे बनने वाले हैं उसकी क्वालिटी को इंक्रीज करेगा। उसका जो साइज है ना, बॉल साइज इसका, उसको मोटा करेगा। इसके अंदर से निकलने वाली जो रुई होगी वो एकदम वाइट होगी। तो भाई पोटास के बहुत ज़्यादा काम है इस वक्त के ऊपर। तो आपको पोटास की स्प्रे करनी है फोलियर में। तो फोलियर में स्प्रे करने की भी दो तीन तरीके हैं। अगर आपकी फसल इस टाइम पर एकदम बढ़िया से हरी भरी दिखाई दे रही है, जैसे कि हमारी ये फसल है, इसके अंदर बहुत अच्छे इंटरनोड बने हुए हैं, छोटे छोटे, ज़्यादा इनकी एक पत्ती से दूसरे पत्ती के बीच की जो दूरी है वो ज़्यादा लंबी ना है, छोटी है, तो आप इस टाइम पर एन पी के जीरो जीरो पचास का स्प्रे कर दीजिए भैया, जब आपकी फसल इस अवस्था में हो। फिर दूसरी बात करते हैं भैया पोटास का दूसरा तरीका। अगर आपकी फसल के अंदर हल्का पीलापन दिखाई दे रहा है, आपको ये लग रहा है कि यार मेरी फसल के अंदर ना मज़ा नहीं आ रहा भाई, पौधा है वो थोड़ा पीला है, इसके अंदर जो फूल आ रहे हैं ना वो भी नीचे गिर रहे हैं, पीलापन की वजह से फूल भी गिरते हैं, और कहीं ना कहीं पौधे के अंदर नाइट्रोजन की कमी है या फिर फास्फोरस की कमी आप लोगों को दिखाई दे रही है, तो आप एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस का स्प्रे कर सकते हो। उसके अंदर भी पैंतालीस परसेंट जो पोटेशियम होगा उसकी अवेलेबिलिटी हो जाएगी। या फिर आपकी फसल के अंदर नाइट्रोजन की कमी नहीं है, आपने वो चाहे यूरिया से पूर्ति कर दी हो या फिर पहले आपने एक दो स्प्रे एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस के आप कर चुके हो, तो भैया सबसे बेस्ट, दी बेस्ट, किसी भी एन पी के के अंदर नंबर वन एन पी के देसी घी जीरो बावन चौंतीस का आप स्प्रे कर दीजिए भैया। अगर आपकी फसल के अंदर पीलापन भी है तो भी दूर हो जाएगा। पौधे का अगर इंटरनोड ज़्यादा बढ़ रहा है, इसकी जो बढ़वार हो रही है बेतहाशा बिना मतलब की हो रही है, उसको भी कहीं ना कहीं वो कम करेगा। और इसके अंदर जो फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस और पोटास दोनों का इतना गजब कॉम्बिनेशन है। मैं तो मानता हूँ, ये मेरा खुद का, मेरा पर्सनल मेरी राय है कि भैया एनपीके के जितने भी ग्रेड है ना उनके अंदर देसी घी मानता हूँ मैं एनपीके जीरो बावन चौंतीस, आप जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर सकते हो। उसके साथ फिर लीजिए भैया आप दूसरा पोषक तत्व बोरोन। अब बोरोन की भी उपयोगिता इस टाइम पर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। वैसे बोरोन की आवश्यकता बहुत थोड़ी पड़ती है, लेकिन अगर इसकी कमी आपके पौधे में, आपकी फसल में हो जाए तो डेफिनेटली ये उत्पादन को बहुत ज़्यादा कम कर सकती है। तो इसका रोल भी बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला और वो भी विशेषकर इस टाइम पर। अब बोरोन क्या काम करेगा, देखिए बोरोन केवल आपको एक ग्राम एक लीटर के हिसाब से स्प्रे के अंदर लेना है। सौ लीटर आप पानी ले रहे हो तो सौ ग्राम बोरोन बीस परसेंट वाला बहुत होता है, पर्याप्त होता है। इससे ज़्यादा अगर लोगे तो हो सकता है इसके अंदर बर्निंग की शिकायत आ जाए, पत्ते जलने की, तो इतना ही बहुत होता है। बाकी बोरोन का काम होता है भैया, एक तो इसके अंदर जो पोलिनेशन हो रहा है, मतलब इन फूलों से फल बनने की जो प्रक्रिया है वो एकदम स्वस्थ होती है। मतलब बोरोन अगर आपकी फसल के अंदर पर्याप्त मात्रा में होगा तो इसके अंदर जितने भी फूल आएंगे ना वो नीचे कम गिरेंगे, वो उनके अंदर जो पोलिनेशन होगा, परागण होगा ना, वो बहुत शानदार होगा। इसके अंदर अधिकतर फूलों के अंदर टिंडे बनेंगे भैया। दूसरा बोरोन है ना, आपकी फल की क्वालिटी को सुधारता है, फल को फटने नहीं देता है। और इसके अलावा बोरोन के और भी बहुत से काम है। बाकी बोरोन को भी आपको इन्हीं npk के ग्रेड के अंदर मिला लेना है, 100 ग्राम पर 100 लीटर पानी के हिसाब से। फिर बात आती है भैया जिंक की। अगर आपको अपनी फसल के अंदर ये लगता है कि हल्का पीलापन दिखाई दे रहा है, जिंक हमने अभी तक डाला नहीं या डाला था तो वो लगभग 20-25 दिन या एक महीने पहले हमने फोलियर स्प्रे में डाला था। अक्सर किसान क्या नीचे से जिंक नहीं देता कपास में, वो ऊपर से ही देता है। तो भाइयों आप इन्हीं npk ग्रेड के अंदर चिलेटेड जिंक आप कोई भी ले सकते हो, जैसे कि तलवार की जिंक मैं यूज़ करता हूँ अपने खेतों के अंदर, जो क्रिस्टल कंपनी की आते हैं ना तलवार, द बेस्ट रिजल्ट इसके मिलते हैं। आप वो जिंक ले लीजिए 100 से 150 ग्राम पर एकड़ के हिसाब से, इन्हीं npk के अंदर आप मिला सकते हो। बाकी रही बात फास्फोरस की, जो जीरो बावन चौंतीस आप स्प्रे करने जा रहे हो तो जीरो बावन चौंतीस के अंदर बावन परसेंट जो फास्फोरस होता है, तो बहुत से लोगों के दिमाग में आएगा कि यार फास्फोरस के साथ जिंक कैसे कॉम्बिनेशन बनेगा। तो चिलेटेड जो फॉर्म में जिंक आती है उनका बहुत अच्छे से कॉम्बिनेशन हो जाता है, बहुत शानदार इसके रिजल्ट भी मिलते हैं। और दूसरा आपको ये भी ख्याल रखना है इस टाइम के ऊपर पौधे के अंदर ना किसी भी तरह की पानी की कमी नहीं आने देने। मतलब आपको ऐसा भी नहीं कि यार पूरा दिन खेत को भरा ही रखना है, और ऐसा भी नहीं खेत आपका सूख जाए, पौधा दोपहर के टाइम में इनके पत्तियां वो मुरझा जाएं, ऐसा भी नहीं होने देना। बाकी पर्याप्त नमी बना के रखना। और साथ ही भाइयों इसके अलावा आपको एक और ध्यान रखना है, जो इसकी जो बढ़वार चल रही है ना, देखिए मेरी खुद की छः फीट हाइट है और ये जो पौधा है ना वो मेरे से भी एक फीट ऊपर निकल चुका है। अब इसकी बढ़वार को भी रोकना है। अगर ये बेतहाशा यूं ही बढ़वार करता गया, जैसे कि इस पौधे की अगर अपन बात करें तो इसका जो इंटरनोड है देखो कितना बड़ा है। अब इस इंटरनोड को छोटा करना है अपन को। इस इंटरनोड को छोटा करने के लिए हमें पीजीआर की आवश्यकता पड़ेगी। अब पीजीआर के अंदर अपन को कौन सा यूज करना है, ये भी बहुत ज़्यादा किसानों को इस टाइम पर एक दुविधा है। भाई प्लानोफिक्स आता है, प्लानोफिक्स स्प्रे करने से आपके जो फूल है ना वो तो रुक जाएंगे, बाकी जो पौधे की जो ग्रोथ है ना वो इतनी ज़्यादा नहीं रुकेगी। मैंने ये एक्सपेरिमेंट करके देखा हुआ है। अगर आपको केवल फूल रोकने हैं कि भैया मेरे तो खेत के अंदर यार फूल ड्रॉप हो रहे हैं, उनको रोकना है, तो आप प्लानोफिक्स स्प्रे कर सकते हो। इन्हीं npk के अंदर भी मिला के स्प्रे कर सकते हो, ऐसा नहीं कि उनको अलग से किया जाए। हाँ, अगर आपको ये लगता है कि यार बहुत बेतहाशा वृद्धि हो रही है, पौधे की जो बढ़वार है ना वो बेतहाशा चल रही है और इसके जो इंटरनोड है वो बहुत तेज़ी से दूर दूर बढ़ रहे हैं, एक पत्ती से दूसरी पत्ती की जो दूरी बहुत लंबी हो चुकी है, तो उसके लिए भाई आप एक तो घरड़ा कंपनी का चमत्कार आता है उसको यूज़ कर सकते हो, या फिर आप सुमिटोमो कंपनी की ताबोली आती है उसको यूज़ कर सकते हो। इनके द बेस्ट रिजल्ट होते हैं चौड़ी पत्ती के ऊपर, विशेषकर अगर आपको कोई भी बढ़वार रोकनी हो। फिर बात आती भैया जो पिछले दो सालों से सबसे ज़्यादा कपास के उत्पादन को प्रभावित करने वाला कारक gulabi sundi. अब gulabi sundi का अटैक भी बहुत से खेतों के अंदर देखने को मिल रहा है, बाकी हमारे यहाँ पर तो है नहीं। हाँ भाइयों, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। बातें हमारी अच्छी लग रही है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहिए। तो सुंडी और व्हाइट फ्लाई कंट्रोल करने के लिए मैं दो टेक्निकल बता रहा हूँ, दो कीटनाशक बता रहा हूँ। इन दोनों को आपको मिक्स कॉम्बिनेशन स्प्रे करना है, अलग अलग करने की कोई आवश्यकता नहीं भैया। तो पहले बात करते हैं सुंडी कंट्रोल करने की, क्योंकि इस टाइम पर सुंडी की सबसे ज़्यादा समस्या देखने को मिल रही है। तो सुंडी में भैया पहले नंबर पर अपन रखते हैं रोन फैन, दूसरे नंबर पर आता भैया डेनिटोल, तीसरे पर आता भैया कोरोजन, चौथे पर आता है भैया एम्पिलिगो। इन चारों में से कोई भी एक टेक्निकल, कोई एक कीटनाशक आप ले लीजिए। इसके साथ अपन को लेना फिर व्हाइट फ्लाई कंट्रोल करने के लिए, तो उसके अंदर या तो आप लेनो लीजिए या फिर आप उलाला लीजिए, या फिर तीसरे नंबर पर आता भैया डाइफेंथ्योरॉन जो पोलो के नाम से आता है। इन तीनों में से कोई आप एक ले लीजिए। इनके लिए आपको इस टाइम पर जो पानी की मात्रा रखनी है, देखिए सुंडी खत्म करने के लिए विशेष बता रहा हूँ मैं, पानी की मात्रा आपको ज़्यादा नहीं रखनी है। कपास का पौधा है बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, इसके अंदर अब कीटनाशक की मात्रा की भी ज़्यादा की आवश्यकता पड़ेगी। और जो कंपनी अब रेकमेंड कर रही है कि यार ये टेक्निकल है, ये कीटनाशक है, वो पर एकड़ के हिसाब से कॉटन के अंदर इतना लगना चाहिए, वही आप लीजिए। बाकी इसके अंदर आपको यह नहीं करना है कि पानी ज़्यादा हो कीटनाशक कम हो तो काम नहीं करेगा। इस टाइम पर विशेष ये ध्यान रखना है। तो इन दोनों को आप स्प्रे कर दीजिए और जो एन पी केज मैंने आप लोगों से बताए उनका आप स्प्रे कर दीजिए। फिर देखिए आपकी कपास एक नंबर की होगी और आप इन सभी बीमारियों से बच पाओगे। पंद्रह दिन अगर आपने अपनी कपास को बचा लिया तो एक बढ़िया उत्पादन की ओर आप बढ़ पाओगे। धन्यवाद।